लोगों पढ़ना यह था कि मानों के घर कैसे होते हैं कि मानों के जो घर होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं और हम लोगों नहीं पढ़ा था प्रकार होने की भी कारण है प्रकार होने करण क्या है जलवाई सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है उसका वातावरण महां का वहाँ का परियावरण उसके साथ साथ मैंने चीज और सिखा था कि अगर वहाँ का परियावरण वहाँ की प्रत्कूल भी होता है तब यह कंडिशन ऐसी होती है कि घर वहाँ के भी प्रिद बनता जैसे आप के हाँ घर बार-बार गिर जाते हैं अब बगल मीट का बठा है जब बालक पढ़ेंगे आप लोगे बाल विखास पढ़ेंगे तो सीटेट के अनुसार तोहां पर हम लोग यह पढ़ते हैं यह देखते हैं यह पढ़ने को यह चीजे मिलती है कि जैसे किसी भी बालक के किसी भी बालक के भविस पर या तो लोग कहते हैं कि एक बालक के उस हैं वाता वरन परयावरन के असर पढ़ने पर बालक के पढ़ने और पथन पाथन पर पढ़ता है पढ़ता है पढ़ता है चली कैसे सामाजी कुछा हो जैसे दो बीज्जी लिया जाये ठीक यह दो पेड़े लगाए जाए एक अग एक कठर को में का लगा जाये यह कठर की लिए दिया जाये दोनों के फार्यावन दियाए क्या डोनों यॠान जाएंगे अभी आपने बताया कि जल्वाई का सब्सक्राइब बालक डोब आ जाए तो दोनों भालक को पढ़ाएं तब क्या होगा था तब क्या होगा तब क्या हो अब आप पैगे इने पे अब क्या के माता पिता से ऑडू कुछ फूर्ड मेलते हैं यह आम के पेड़े में क परिवार का भी ऐसर अब का उनके पालन पॉसल का भी ऐसर पड़ता है जैसे आप पालेंगे वह इसा होगा अब दोनों पीड़ा लगा दीजिए खुब खाद गोबर एक जिशा दीजिए तब क्या कठल पीड़ में आम आ जाएगा अब किसका आफ़ पड़ता है अब अन्म अन्म सिक्ता किया जाएगी अब अन्म अन्म सिक्ता में बात करते हैं दो वीजिए आम का ठीक आपके घर के पास लगाईए और एक लोया के पालप लगाईए ठीक दोनों का अन्मा सिक्टा एक का है क्या दुनों जो कहा हम होंगे मतलब की इस पेड़ को विकास करने के लिए सबी फ्रैक्टर जुरू थे नकी केवल परियावरण अब यहाँ परियावरण खतम अब यहाँ परियावरण की बात करेंगे और जब परियावरण की बात करेंगे तो जीन की बात करेंगे कहने मतलब सब एक दूसरे के parallel हैं कहने को मतलब वहाँ के बातावरण वहाँ के अनकूल वहाँ मनुदसा के अनसार अपने आपको परतिन करना ढाल लेना ही अब यह पढ़ेंगे आप लोग डार्वीन और विन को पढ़ेंगे पढ़ेंगे भी यह क्या आपका अध्याम है आप कहेंगे डार्वीन हो लायमार कहां सा आगे हम तो पढ़ेंगे परियावरण इक अच्छा है आगे आगे लोग पढ़ेंगे कि उनका विकास पर जैसे देखों किस गालर के होते हैं किस गालर के होता है अच्छा एक कलर जानते दुसरा कौन सा होता है अच्छा थीए अभी देखिएगा इस पर चले आएँ देजिए क्योंकि गोड़े कई रंग होते लिंगा एक करम होते हैं अच्छा चलिए अब आते हम लोग कांज हम लोग पढ़ेंगे मानों के बनाया हुए आवास हुता है सबसे पुराना और जो है मिटी के घर मिटी के घर से क्या-क्या फ्रस्तम बंसकते है या मिटी के घर से का बनाने क्या क्या लाब होंगी किसको उसकी घर में रहने वाले को हम आपको नहीं मिट्टी घर में रहने वाले बैक्तियों को किस-किस प्रकार से लाब होगा किस की दिश्टि कौन से घर ठंडा करेगा जब घर ठंडा रहेगा तो इसका मतलब ऐसे चत्रों बनेंगे जहां गर्मी ज्यादा हो जैसे रालस्थान कुछ चीज़ आपको अपनिया सोज में जाएंगी कि मिट्टी घर कहां ज्यादा बनेंगे जैसे रालस्थान मिट्टी घर के अंदर क्या रहेगी ठंडा रहेगी और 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 क्या कारण हो सकते हैं कुछ पॉइंट लिखवा देगा जा मिट्टी खूब कहां मिट्टी नहीं होगी अब सबसेता सिमेंट किस राजिमें होता है अब सबसेता का होते हैं संग्मर्मर अच्छाल संग्मर्मर मकराना वहां रास्थान और घर बनाते हैं मिट्टी की तो अब मैंने कुछ दर पली यह बता जैसे आपने जीन वाली बात की उपलवता भी परियावरण के अनुसार में पड़ती है अब संग्मर्मर घर बनाया मता धूप लगी तप नहीं लगा तो इसलिए कभी-कभी उपलवता कि अनुसार सासाथ हमें किसके परियावरण के अन्कूलिया ही चलना पड़ता है जैसे प्रस्टन पूछा भी जाता है जैसे इसे में के बीस के इंट्रिव चलना है के बीस जनते हैं केंद्री विद्ध्या लाइगा वहां पे लगा था इ को समझाने के लिए कैसे समझाएंगे इसे में इंट्रिव चलू है आप लोग भी दे क्योंकि राज सरकार की भर्तियों से भरोसा उड़िया है कि शिटेट इस बार हो जाए उसके बाद आप लोग दीजिए कि हम भी देंगे के विए केंद्रे विद्या लें ठीक है क्योंक अगर आप भारते से भूमी में पहाड़ी चट्रों चोड़ दे तो नहीं कहा जहां मिट्टी हो बताएंगे भी बता रहे हैं आने दीजे समय अच्छा अब गर्मी की दिनों में गर्मी की दिनों में मिट्टी के बने घर के अंदर ठंड़ रहते हैं क्यों उसकी दिवाले मोटी कर देते हैं दिवाले का करते हैं? मोटी कर देंगे जो दिवाले मोटी हो जाएंगी तो उनके तापमान का सरंदत नहीं पहुच पाएगा इसलिए घर में रहना ठंडक रहेगा, ठंडा रहेगा फिर आगे अच्छा, यह प्रस्ण सीटेट का पूचा है कि मिट्टी की घरों की छटे जो होती है, किसकी बनी होती है? घास पूस या ज़ाडियों की बनी होती है कुछ घरों की छट पर नीम्या कीकर की लकडी का प्रयूक के जाता है ताकि दीमद ना लगे या कीडे ना लगे, या प्रस्त सीटेट को पुछा आए कि दिवाले में मिट्टी की लेप क्यों लगाई आती है, आप लोग देखा ने, सीटेट पुछा कोछन है, अगर आपके पास पेपर हो देख लिजेगा, अच्छा, इन घरों को समय समय पे लिपाई की जाती है, मिट ये पुछा सीटेट का प्रस्त, अगर आपको नहीं हो विश्वास पेपर उठा के देख लिजेगा, जैसे कीडे ना लगे, कीडे, इसका उत्तर था, पुछा कोछन है, अच्छा, मिट्टी को मजबूद बनाने के लिए, क्यों मिट्टी ही लगाई जाती है, उसमें भूस बनाने पानी, अच्छी मिट्टी कोल अगर जाती है, इसमें भूस मिट्टी की कहानी, अब आते हैं ये थी मिट्टी की कहानी, अब आते हैं, बास की कहानी, बांस जानते हैं? इसे अप साथ अंगरेजीन बंबू कहते हैं क्या? तो एक परसन और पुछ चुका है आपके सीटेट में. बंबू डांस कहां का प्रसिद्य नित्य है? असम का. वियो कहां का है? चलिए. अच्छे है. बांस के घर कहां बनाए जाते हैं? किस चित्र बनाए जाना जाते हैं? अब जानते हैं नहीं. जहांपर खुब बारिस जादा होती है उन्हें छेत्रों पर बाहर से घर को फैक। और भीस ऊजर, ठीख, लहकड़ी घर के पढ़ेंगे, बेलाशाय की चर्चा वो रही है, फिर वांस भर बना Тाकि, यदि कभी बांढ आए तो बांढ का पानी नीचे से बहचे घर आपका भारत में इस प्रिकार घर कहा बना जाते हैं लेकिन ये असम जैसे राज्यों में परेद्रभात के राजयों बना जाते हैं लेकिन सरवादिक जातर असम में कि बास की उपलफ़ता भी तो चाहिए तो असम इसलिए इस असम का नाम से असों कहते हैं पहले असम था आसम की राजधानी जिसको सभी उन्तिसो राज जो साथ के साथ प्रदेशों की राजधानी आप लोग रट्टा मार दीजेगा ठेक तो असम में यह जाज अतर बनते हैं तो हम लोगों ने दूछ जिजे पढ़ा एक पढ़ा मिट्टी का घर एक पढ़ा दोनों से सीटेट ने पर से पूछे जा चुके हैं मिट्टी घर कहां रास्थान बंबू माने बासी घर असमझे छित्र में ठीट बारिश ज्यादा होगी अगे आम लोग लिखेंगे पत्थर या लकडी के घर यह पत्थर लकडी घर कैसे बनेंगे पाथर जानते बड़े-बड़े बोल्डर बड़े-बड़े पत्थर उसके घर कैसे बनेंगे क्या करें बताइए पत्तल गहर कैसे बनेंगे पत्तल गुफा होते थे अब घर कैसे बनेंगे हां अब से कटिंगर के घर अब ऐसी क्या से जरुर्वत पड़े आएगी आप बताइए अगर आप ध्यापागा एक स्टूडेंट है पत्तल के घर बनाने के लिए किन-किन कि लिएगा लिखना कुछ नहीं केवल समझते लिए का राज्यो गनाल मिति लिए बागी समझते चलिएगा कि जितना बेतर संब्जेंगे उतना बेतर नमबर लाएंगे और कोई कहा बात की बात-बैब भरोसा हो तो चलिए देखियं प्राइज पथ्टल घर बना जाते वह पहाडी चेत्रों बनाए जाएंगे न कि मैदानी चेत्र में दो बतर्स पश्ट हो गई कि पत्थल गर वहीं बनाएंगे जहां पत्थल अधिकता होगी और पत्थल अधिकता कहा होगी पहाडी चेत्र में तो ऐसे घर पाडी चेत्रों बनाए जाएंगे फिर आगे आप आईसे इलाकों में वर्षा दिखोती यह बर्फ भी अधिक परती है चलिए डौर से मिल्प पहले मना करें दे देए की लेट हो सकता है यह फेम लोगों देख रहा था कि पथली घर बना जाते हैं उनका सबसे पहले क्या है पाली चत्रों मना जाते हैं पाली चत्रों में वर्फ बारी ज्यादा होती है वर्षा जब बारी ज्यादा होगी थर दित्वारस भी महत्र याएगी अब आराले च्पर इपना हिंपात हुआ गोरा खु worse नेचे चलाएगा वह से खर बना है अपने वर्षा होई इस फोर्षा साथ हाह आलगा क्या हुआ तो मतलब पत्तल घर पहारी सित्र बना जाएंगे अब री शित्र में इसके दो खारण तो हिंपात मैंने बंभारी बंभारी क्योंकि आज पहार्त ने एतएग किया है अब उसा बात में पुछेगा अभी यह परावनिक अच्छा है ठीक है तो बारत अटेक इसलिए बार्वारी समझे बंबारी ना समझेगा ठीक है और आगे बढ़ते हम लोग तो फिर यह चेत्र में होते हैं जहां पर पाड़ी चेत्रों और आगे बढ़ते हैं ऐसे चेत्र कह की होंगी पत्थल जो घर बनाए जैको डहल वाचत होंगे पढ़्ब की वोगी तो रुक नोगुट नहीं नहीं तो दम जाय तो यहां यहां के जो घर होते ऊट वह दो तरिके बना जाते यह तो लखडिक यह पसर के कि पहाड़ी च्तर पे लखड़ी की उपलमता च्छत हो जाद तर पत्फल बना जयते हैं तो पत्थल उपलबता जादा होते ठेक तो ऐसे क्क्रण वर्ष में कर जाद तर यह दो तनले कंगा बनाते कि किन तनले का दो यह दो से अधिक का न लेका कि अब परवती इस ज जंगली जनवर खत्रह होने के नाते यह लदाग जैसे छित्र लदाक का है? जमू कस्मीर में? जमू एंड कस्मीर में लदाक है तो लदाक में जो इस तरह धर भर बना जाते पतल प्राया दो मंजले बना जाते हैं पहले मंजले क्या करते हैं लोग निशे का जो रूम होता है तो इसके लिए बनाते हैं जानवरों के लिए निशे बाकरी बाकरा निखें से पालने ठीक में उनमें ल 계ह वां इंदे है नीचे ऊश्वाम कहा रहते हैं ज़्या कि जह बना की जनौर अगर ह्मला को शां अभी ऐसे इसकी पहल करें अच्छ उसके बाल से बना जाता है उसके पैर से बना जाता है उसके हाँ उसे क्या बना जाता है कपड़े पैंट के साल बना जाते हैं न हाँ उनी कपड़े साल भी उनी कपड़े उनी कपड़े बना जाते हैं पस्मीना ठीक वहाँ बकरी है वहाँ पाई जाती ऐसे चत्रों म ठीक फिर आगे देखते हैं हम लोग और आगे बढ़ा जाएं अच्छ यहां के घरों में कीडी मकोलों से बचाओ के लिए क्या करते हैं अभी वहां तो था मिट्टी घर में गोबर से लिपपाई करते थे यहां पर चूना से पुताई करते हैं चूना जैनते हैं आप लोग सूर्थी मिला के खाते हैं हाँ उसमें भी जिंदा होता है बुझा होता है आगे पढ़ेंगे जाप लोग सुपर्टेट पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे उसाधी चट्टान सीख सेडिमेट्टे रॉक्स फिर वहां पढ़ेंगे चूना का होता कई ये खाते हैं और महिला ब्रत में सेधा नमक खाती है वह कौन सा चट्टानी नमक उसमें जिवासम पाजाते नहीं पाजाते है ठीक वागे मोग पढ़ेंगे तब देखेंगे सुपर्टेट का सेलबस में वह अच्छ अब लद्दाग जैसे में पथन घर कैसे बना जाते पथल लगडा़ि के लद्दाग जैसे चित्रों में पथल घर कैसे बना जाते हैं तो कि नहुंत एक लिए अ उनक्या खट हुद रहते हैं और आप अपने परदेश, उत्तर परदेश, मैदानी छित्र में हैं, आप कैसे होती है, इसका उपयोग किस लिए करते हैं, जादर कपड़ा सुखाने में, टहलने के लिए, खाना पचाने के लिए, पापड बनाने के लिए, कुछ सुखाने के लिए, तो सेम चीजे वहाँ भी हो पत्थलों के लिए, ताकि फसल सुखे जल्दी जाए, तमानी प्राया आपने च्छतों का उपयों किस लिए करते हैं, फसलों को सुखाने में, और अपने नीचे वाले फ्लोर के इस्तिमाल, और किसके बनाते हैं वो, पत्थलों के ठीक, और कभी कभी लगपड़ियों का भ होते हैं, और भायत में इस प्रकार के घर प्राय किन किन राज्यों में पाये जाते हैं, अब नीचे उसके पैर के पास है जम्मू एन का स्मीर, ना के नीचे हिमांचल प्रदेश, तो हिमांचल प्रदेश और जम्मू का स्मीर, इन छित्रों में प्राय पथल के घर मिलते है पत्था लठ्वा लगडी के लगडी पत्थल लगडी के घर मिलते इनका प्रियोग क्या है इनका उप्योग क्या है गहर क्यों बना जाते वह आपको मैंने बता दिया सास्वन भी आगया होगा, लिखने ज्यादा सुनने भी सोन में आगगा, और परिछ्छा में पुछेगा, कि पत्थल के घर में रहने वाले वहां के निमासियों के लिए कीडियों मकोलों से बचाओ के लिए विए किस चीज का प्रियों करते हैं, क्या उपियों करते हैं, तो क इठ के मकान इठ जानते है न इतना पड़ला जड़ जड़ होता है अच्छ दूड़атель होता है 6-8 周 मिः खाया जासी मेर किसि काह नहीं पmbक होगी किसी क्या घई खाई करेआप होगा किसी किा हमारे जैसा होगा ठीक तो अलग लग जेगा अलग लग होंगे इट की साइज तो अब इट के मकान अच्छा एक बात आओ जहां इट के मकान मना जाते हैं उनकी उच्छाई कम होती ज्यादा इंचे इमारत बनते हैं मतलब जो पथल के इमारत उंचे नहीं होते ये भी बात जानते रहेगा पथल की इमारत उचे नहीं होते लेकिन इट की इमारते क्या होती है उची होती है इट और कंक्रीट कंक्रीट में लोग करते च्छत वाली कंक्रीट इसे हम ढ़लगिया कहते हैं अब लोग नहीं जब दर पहले वता रही है तो जाली आगे लिए इसमें देखिएगा इस परकार के ना कैसे चत्रों पाजाएंगे इसमतल शट्रों में मैदानी शट्रों पाजाएंगे यह बात इतर मसपस्थ है और यह एक मंझिला से लेकर भाह मंझिला भी हो सकते हैं वह म अपने देखाई होगा अजकल अभी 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 अध्यापिका होईगा एक चलिए कि लाहबाद में एक बनारस में लेते हैं तो कहा लेंगे तो उपर इसे लेंगे ठीक मजिले बने रहेंगे तो पता नहीं कौन से फ्लोर पर आप लो कौन से कमरा नंबर रहेगा इसलि माने एक करूण अगर आपको एक करूण पर आपने सपना देखा देख नहीं तो मास्ट्रा बंजेगे देख जाद वजय कमनी होगा चलिए अच्छा भारत के मैदानी चत्रों में ऐसी इस प्रकार की मारते पाए जाती हैं प्राया सहरों में बहु मंजिली मारते होती हैं औ और यमना Share लाए गए द्यृप तो मैदारी में ऐसे चत्रों में इस प्रकार की घर मिलते हैं जैसे उत्तरपरदेश बिहार आट इसे चत्रों में मंदेश से पूरा इसने कुछ हिसा ठOn से बिहार और अपना प्रदेश मैंने उत्तर प्रदेश दोनों ऐसे हैं जो आप इस प्रकार घर मिलते हैं बस और इसकी बहुत बिसे स्खासियत नहीं है अजिसे में दरवाजा रोजा किसी होता है खिड़की क्या होता हो लोग जानते है रोस अंदान बना जाते किसलिए ताक क्यों पर ब fartよね रख दिजिए अने नहीं अच्य ता बर्भाफ घर कैसे होते है यह अजये ठड़ी स्व्डान बना जाते जो थंडे沃ते हैं यह साइबिरिया कंड़ा उ पे मिलता हु नहीं कुछ का मतलब ईकुछ का मतलब लखडी मिटी और कुछ नहीं मिलता वहाँ पर तो वहाँ पर किसके बर्फ में रहते हैं बर्फ का घर बनाते हैं यह अर्द चंद्राकार जैसे होते हैं आगे पतली सी के कछवा देखें उसकी मुंडी की तरह उसमें इंट्री करने के लिए होता है वह प्राय उसमें कई पड रिचल्व ता बहार के फ़ह ज़्यादा होता है और ऐसेटर भी बना जते हैं बस हम एसकी मों और को सिकार्स करते हैं यह उससे गरम रखते हैं और कि उसके नव बनाते हैं और चोड़ी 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 जैड़ी एड़ी वहार पुंजे साथ हयार बनाते हैं जिसे सील मचली का वो शिकार करते हैं और एक गाड़ी खरीदें गाड़ी पर अल्टो की तो आजकर वहां भी चलने लगा है वह आना जाना होता है किसका प्रोग करते हैं एक्टिवा जानते नहीं जानते अब लोग अध्याभिका बने पहले टार्गेट होका एक्टिवा यह नहीं चलती है उसका नाम स्लेज किसे चलती है पेट्रोल से और हम कुट्टे चलातें कि मद्वाने चलाते हैं ड्राइवरी करते हैं ठीक रहता है रहाएँ यहाँ पर गोडरे पाद जाते हैं चीले बैलीरे अगणHow हां एक हुक अब ग्णार्य यहां आदिए उ अचिर गारी एक जव Beispiel caseable you गोडा गोडा कैसे रोकतें भग नैं लगातें हैं अरे एक गाल में गयादो जी बताये बहुंगे भास को लगाते हैं नांकेह और वैसरों तो पता चलेगा अरे वoksर दीपस हई ने यनकाए भास जरूर रहते हैं गाया घ्च लिखь ठीक है यह बड़ गार होता है बड़ मेरते अंशन गुम्मदा कारन तो हुते अंदर चोटा सा हु थो से अंदर जाते जाते है यह तिनचाप परक्तमे होत् пром को अंदर का टंप्रेचर बहा कंप 65ЕНबरց दोग त typरन दड़ रहे लिए लिए है इसे भर्व के टुकटे काड़कर उपनाया जाता है इसे ब्लाक्स कहते है आप अको रहने हिसे फथलके नहीं राक्तिए नहीं से पथले चनुच्riend रखती उसे हो ठाव अब अगला पढ़ेंगे हाउस बोट यह हाउस बोट क्या होता है बताई नाओ पर बिखर बनाते हैं यह नाओ पर घर क्यों बनाते हैं बनाते हैं नाओ यो काफी दिनों तक गूमने निकलते हैं यह नाओ नोकॉले नहीं निकलते हो मचली ABOUT होस भोट होता है लकडी बना जाते हैं और उसे बड़ी बाद इसमें जो हासो बोर होता है इसा है जोसकी खुब सूर्थी को चत्रों में जाते हैं जैसे आपका जम्मु कस्मेर का प्रसिद्ध कौन सा जील है बुलर जील और आपको केरल में नौका दोल होता है वहाँ का पसिद्ध हवार है एक नाम उसका ओडम आप टेलीग्राम जुड़ेंग नहीं जुड़ेंगे आप लोग टेलीग्राम इस्टॉ आजिका प्रमुख तेहवार है इसमें टेलीग्राम पर डेलीग्रीष चल ला है तो ओड़ा में वहां का तेहवार है तो हाउसबोट कहां है किसलिए बना जाते हैं क्योंकि काफी दिनों तक नदीब में मच्छी मानने के लिए या तो परेटर को बढ़ावा देने के लिए किसे अगर आप लोग भूमने जाएंगे दूठ नाओ खड़ी हो एक हाउसबोट और एक टो सिंपल नाओ तो इस पर बैटे गूमना पसंद करेंगा तो इस पर हाउसबोट क्यों जैसे हमारे एक्टो माहनुभाव है वो कहते है जैसे किसी किया साधी समारों मगरन को जाना नाओ नुएक पर दोहां होता है तो जैसे है हमगोड़न वी कर दोधिया डूक हो जाती है है अगर घर देखिन को जाए तो न हो को मदम धां में एंदे टालाक है था ठीए और वो 59 और इसके पर पांसमेच चैनित हो गए है लेकि लेकिन उका कही है तरीका कि कि जहां जाते थे यह देखते थे देख पहले क्या घर पर नहीं बनता हम तो हिल्का भोजन करते हैं पहले खुझे चावल दाल का है लेकिन वह जा डॉल दाल का यह गिन आप अर देखते हैं अ तो आपके लाडेपूर शिक्रारा में गेस्ट कुरूप में जाना है तो आपके जाना है तो बढ़ी समस्या इसलिए बचा बचा के रहना पड़ता है तो हम लोग कहा थे हाउस बोड़ पे थे आगे बढ़ते हैं दोंगे एक होता है हाउस बोड एक होता है डोंगे इसे अब लोग गवंट डोंगी कहते हैं डोंगी मतलब छोटी ना होती है डोंगे माने हाउस बोड को में हाउस बोड में जब अलग अलग कमरे बना दिये जाते हैं और उसे वहां के निवासी या रहने वाले लोग उसे र जब कमरे बना दिया जाते हैं आट यूसर रहने के लिए तो मैंसे पने के लिए इसका रतिया के दोंगे में ही हो जाएगी on तो इसमें भी लोग दोंगे बनवा के उसे ब्रहना सुरू कर देंगे, कम पाइसे हमें काम हो गया, जमीनों खेदना नहीं पड़ेगा, खाली गहर बनवा यह रहिए, अलो अध्याविका हो जाए, जमीन महंगा हो जाएगा, बगले गोमती नदी बहती है, दोंगे बनवा के इस्तेमाल नहीं करते, इस पर भी नकासी होती है, माने सेम चीज हाउस बोटका ही रहेगा, लेकि इसमें कमरे बना जते हैं, और अस्थानी लोग यहां पर रहने के इसका इस्तेमाल करते हैं, हाँ, खेती इसमें कैसे करेंगे, आप गुलाव को फुलू लगा सकते हैं, थो आप लखेगा टेंट, टेंड क्या होता है, तंबु से कहते हैं, टेंड प्राय आस्थाई निमास करने वाले निमासिस का इस्तेमाल करते हैं, इसे हम कहते हैं प्राय खाना बदोस जीवन, बने खाना बदोस जीओं नियापन करने वाले लोग प्राय टेंड का इस्तेमाल कर इसका प्रियोग प्राय वह वक्ति करते हैं जिनका जीवन खाना बदोस हो जिनका जीवन अस्थाई नहीं होता इन कभी-कभी अस्थाई जीवन में निवाज करने वाले लोग यदि परेटर च्छत्र में जाते हैं कई लंबा टूर पर जाते हैं तो वो भी अपने साथ के लिए अश्थाई जीवन आपन जहाना करने की संभाना तेंड लगाये दो तिर राते के उठाया फिल लेगाये फिल लगाये थे इस तरह आश्थाय रूप से जीवन आपन करने के भी निवास करने के लिए जिश घर का प्रयोक करते हैं उसे टेंड या तम्भू कहते हैं य और प्राया प्लास्टिक के टेंड का इस्तेमाल परवत रोही जब परवत पर यात्रा करने के जाते हैं तो बर्व से बचने के लिए वर्षा से बचने के लिए एवं ठंडे हमाँ से बचने के लिए प्राया वा किसका प्रियोग करते हैं प्लास्टिक के टेंड का प्रियोग यहां के ज़नजाती लोग होते हैं यहां के ज़नजाती का मतलब यहां के जिसे आप क्या भी ज़नजाती होंगी चांगपा के ज़नजाती लोग हैं अलदा के चांगपा के ज़नजाती लोग याग के बालो की याग के बालो की पट्टियों से टेंड बनाते है जिसे रेवो कहते है याक के बाल याक के बाल से कौन चांगपा यह कहां कि जहन जाती है लद्दा के यह लद्दा के यहां की जन जाती है इसे हम क्या कहते है यह याक के बाल से बनाते है इसे चंगपा कहते है इसे रेवो कहते है वो जो जो टेंड होता है इसे टेंड का नाम रेवो होता है और हिंदी में एक मुहवरा आता है नाक का बाल होना नाक का बाल होना अधिक प्रिय होना अधिक नाक का बाल और याक का बाल से रेबो ठीक कौन से जंजाती चांगपा ठीक ठीक चलिए आगे बना जाए अब यह लिखेंगे हवेली महल या किले इसका निर्माण प्राय राजा महराजा या अमीर दाजे लोग करते हैं या बहुत बड़े या कई लंबे छित्र में फैले हुए होते हैं इसमें कई कम्रे और कई प्रकारे के खंबो स्वे मिलकर बने होते हैं इनकी छते चोड़ी या मिलकर बने हुई बड़ी छते होती हैं जिसके अंदर कई कम्रे कई प्रकारे खंबे होते हैं इन खंबो और कम्रों और छतों के दिवारों पर प्राय नकासी के भीकले मिलते हैं और इसका प्रियोग इनका प्रियोग वह अपने साथ साथ अपने दास दास्यों के निवास के लिए इसका प्रियोग करते हैं यह प्राया खर्चीले होते हैं इनकी रंगाई पुताई आधि में खर्चा होता है यह इसका निर्माड राजा महराजा जमिदार यह अमीर जादे लोग इसका प्रियोग करते हैं बस आज ये खतम ठीक और इसका प्रियोग इसका जो इस मकान का जो प्रियोग के जाता है प्राया इट की इड़ जानते हैं इट पत्थर और लकड़े का प्राया बहुताय में इसका प्रियोग के जाता है नकासी के रूप में जहात्तर को प्रिएब को जाता है बड़े-बड़े दर्वाजे भटक वी इसमें प्योग आ जाता है और इसमें यह महल पढ़ा और हवेली इसके साथ केली केले करें मार जो था हो पत्थल से बने होते हैं मतलब राजा मराजा अपने आपको शुर्षित रखने के लिए जिस हवेली का निर्मार्र करते हैं उसे कहते थे किला कहते थे ठीक और यह प्राजय पत्थल की बने होते इनके जो दरवाजय थे काफी बड़े माहल और किला इसमें प्राइय का देखने योग की चीजा इसके नकास, अगर हम लोग जाते हैं तो क्या देखते हैं उन पत्थलों पे नकासी उन दिवारों सी छतों पर निमास नकासि उन जो खंबे पहले के पहले की है प्रियोग क्या जाने है अब पहले उतक पर अब मिटी की आते थे अग न्याई प्रकार चला है सिमेंट का भी इटाता है अब हमारे हाँ तो मिट्टी मिल जाते हैं बागी सारी शत्र में सिमेंट कीट आते हैं ठीक सिमेंट कीट आने लगे सिमेंट और बालू के इस प्रकार ये आवास में आस्र में हम लोग जो घर पढ़े थे वो खतम हो गया इसके पहले हम लोगों ने परिवार पढ़ लिया है इसके बाद से कोई नया द्या उठाएंगे सीट का जो हम लोग कल से पढ़ना शुरू करेंगे तो आज इतना ही था और इतने में आप लोगों ने पढ़ा सुना समझा होगा यहां से एकाद प्रशन कईसे आएंगे या काईसे बनेंगे और प्रशनों को भी चर्चा कर लिया जाए किसी दिन कि यहां से प्रशन Kaysay अप प्रशन पूछी लेते हैं आप लूग बैठे से बैठने гр need को मतलब है नहीं तो सुर्जीद जी सुर्जीद जी सुर्जीद जी पहले सुरुवात आपी से किया जाए कि आप लेटर बैठे रही है किस छेत्रों में किन छेत्रों में प्राय पथलों के घर बनाए जाता है हां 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 लद्दा छेत्रों में और उसका उद्देश क्या होत होती है और पाड़ों पर आप बताएगा कि पत्थल को घर बना जाते हैं उनकी छते कैसी होती है धालदार क्यों होती है अंतिमा जी आप बता देंगे कि महिलाओं में एक तक होती है क्लास्रूम में लोग जैसा कि बताते हैं क्लास में किसी से पुछित बगल पुरंद मुबंद करके मुदा आपके बगल से बता देगा इसका उत्तर यह बहुत अच्छी बात भी है और नहीं बता दू कैसे अगर आप कभी मदद करना रा करे तो आप परिच्छाहाल मदद क्य परिच्छाहाल में परिच्छाहाल में परिच्छाहाएं। अगर में भड़ें से बता कर तो ने बास्तों में आप उनसे मिठता का नहीं आप उनसे दुस्वनी अपना निकालता है वह बिचारा बढ़ेगा नी उत्तर जाएगा और आप ग्ञान लेकर और आगे बढ़ते जाएगे इसलिए classroom में आप मदद ना क्या करिए मदद करके आप अपने मित्र का भला न करके उसका मनोबल तोड़ते हैं अब भुष में उसे बड़ी परिछाओं से वन्चित करते हैं अगर उन नहीं पता भाए का पता है घर जाके पढ़ेगा और याद करेगा कि नहीं आप क्या करते हैं यहा कच्छा कच्छ में कभी भी आप लोग एक दुसरे मदद ना करेंगे नहीं आगए तो नहीं बता भाएंगे तो गोली मार देंगे इसलिए बताना वह तो नहीं पूछी लीजिए इससे यह होगा कि ज्ञान का परक होता है और सासे बड़ी बात सासे मज़ेदारी होता है सी जयान परक होगी अगर बच्चे जवाब दे जैसे अब पुछा अपने यंतिमान जवाब दे दिया तो कैसा होगा तो क्लास बैरत हो गया नहीं रहाता है और मतलब यह कोई पूछ बच्चे सारेस का जबाब ना दे अ कुछ बच्चे जवाब ने पूछ ने पूछा परस प्रस्ट करते हैं और जब बच्चा खड़ा होता है तो जरूर सो भड़े उसको नहीं करता है और जब उसका उत्तर बता दिया जाता है वो पूरे जिवन प्रेंद प्रस्ट को नहीं भोलता लेकिन जैसे बारी वे सबसे पुछा जाता है सब्लों क्या करते हैं अपने दिमाग का सववे करते हैं और कुछ ना कुछ सोच ते जो नहीं आप सही प्रस्ट का उत्तर बता है कभी यह नहीं है कि ट्रस्ट में आप पढ़ा रहे हैं तो सही उत्तर देरें इसका मतलब बहुत अच्छी है आपकी क्लास में बच्चे सब्सक्राइब करें तक पर नाम ग्यायन है उनके पांच पंच पन्ने का याद ऐंक ऐसा थाए नहीं है इनका सवाल इतना ह 느Fr Itu सवाल कोई यहां नहीं है इसलिए आप सभी लोग खुल कर गलत सभी जबाब द्रया करिए और फ्यास किया करें जिस है दो कियांगे तो उनका क्या होगा जो सही बताते हैं अभी ये भी कमिया होते अभी अंभी पुरेंगे छलिए अब आगे देखेंगे जैसे आप लोग जानते हैं न एक कच्छा नायक अब अपर दीक अच्छा क्या होता है हां जो मानीटर हो तो उन्हें क्या कहते हैं अगले दिन आपके प्रस्न का जवाब देना के इच्छोग होते हैं जवाब देना चाहते हैं इसलिए मानीटर चैन करना है हमारी कच्छा में जो बच्चे बताएंगे उनको क्या होगा एक रिवन देंगे हैं पर लागा कि पूरे क्लास में तो बच्चे क्या करते अपने आपको लीडर समझते हैं और क्या तो कुछ बहतर करने का प्रयाश करते हैं कि मैंने बताया था न अगली बाद टेस्ट होगा तिने सबसे अला डर किस बात का पता है इस अस्थान को उनकी जेश्ट बगलन प्रतिमा है तुरह लुक्त कोई डर नींचे जा Judy लेकिन नहीं सकता इस चारे कुछ जाए नां इसके नीचे उवो लेटार तैंका इसने इसे नीचे इनको जाएंग किसे नीचे कि अजर ममत नमबर पहेंगे नहीं यह मैंने इनका सथा enfimernia मैं सबसे नीच माईं चाया जो भी यह मौर्किंग हो जिनका मार्क सबसे कम है सबसे नीचे रहते हैं उनको डर नहीं कि इनको सदे और है दिन प्रदिन इसलिए टाम करना असान होता है लेकिन उसे को बरकरार रखना या अपने अस्थान को बरकराइबा रखना उससे ज्यादा महत्वीट होता है भेट तो आफ सब अध्यापक बनिया अप्रियास करें आप भी जिस पोजिशन को प्राथ कर सद्यों से उपार जये नीचे मत जयेंगा ताफ करने से ज़्यादा महत्मुन के होता उस अस्थान को बरकरार रखना यह बचार जाये हो तो इसका अस्थान फिक्स है उपार जलकिसे नीचे नहीं सकता लेकिन आप नीचे जा सकते हैं इसलिए ताप जरूर करेंगे लिए ताप के स्थिति को परकरा रखेगा और मेहनत करेंगा सीटेट में पढ़िएगा कम एक अध्यापक के ब्यक्तित को एक अध्यापक होने के नजरिये को जादा देखेगा आप साउस से जादा स्कोर कर करेंगे और अपने गलती से अन्य कोचिंगों के भाती पढ़ना सुरू कर दिया और तब तो क्या कहते हैं सुल्हों डंडेकादसी हो जाएगा ठेक वीचिशने लोकित्ती महावरे का प्रयोग करते रहेगा हसाते रहेगा पढ़ाते रहेगा पढ़ते रहेगा अच्छा ख इपटेट दो चालों कम हो गए लेकिन सीटट कोई कम नहीं कुछत इन बहुत मजबूर है कि आपको पढ़ाना पढ़ रहा है वह से तक सीटट क्या है खाली बत्याना दिया रहेगा लेकिन अगले दिन का कहेंगे भाई कोचिंब जा पीच दिन सका मतलब तो पढ़ए तरिकत यह है कि शीटर ने पढ़ाया जो वह आपके भविस्ते से खेलवार किया पढ़ाने के तरीका लगे जैसे मैंने बताया कभी पेपर उठा के देखिए कभी उठा के देखिए पेपर आपको मार्केड मिलता हो ऐसा तो नहीं कि हम अपना छपवा के दिखाने के लिए ऐ अगर आपको लगाता रोसी पत्पे चलते रहना है पढ़ते रहना और टाप करना है